तो hello everyone welcome to my YouTube channel. आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग सब कोई ठीक होंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना क्लास साइंस का chapter number first crop production and management. Crop नाम सुनते ही क्या मन में आता है? फार्मर, फूड्स, ऐसे कुछ आता होगा ना? तो यस, आज हम लोग इसी बारे में कंटिन्यू करेंगे कि हम लोग जो फूड खाते हैं, हम लोग के पास जो एनर्जी आती है फूड से, ये फूड आखिरकार आता कहाँ से है, इसके पीछे की प्रोसेस क्या क्या है, ठीक है। तो फूड प्लांट तो अपना फूड खुद बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से, लेकिन एनिमल को और ह्यूमन को तो फूड चाहिए ना। पहली जब नोमैडिक लाइफ था, जब अर्ली ह्यूमन अर्थ पर आए थे, तो वो लोग के पास तो ऐसा कुछ था नहीं टूल्स जिससे वो खाना पकाते और खाते। उनके पास तो जो सामने आता वो उसे मारते और खा लेते। कोई भी जानवर आए या फिर कोई भी फल दिखे तो वो तोड़े और खा लिए। पकाने का तो कोई सिस्टम था नहीं उस समय। तो फिर बाद में धीरे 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 करते करते वो लोग देखे कि हम लोग जो है राइस को, वीट को कल्टीवेट कर सकते हैं और हम लोग उसको एक क्रॉप बना सकते हैं, और तभी से एग्रीकल्चर का जन्म हुआ। ठीक है, हम लोग ये चीज़ बोल सकते हैं। अब क्रॉप कहते किसको है, ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्रॉप किसे कहते हैं। जब बहुत सारे प्लांट सेम तरीके के आपको बहुत बड़ी ज़मीन पर दिखे उगे हुए, इसको हम लोग कहते हैं क्रॉप। जैसे कि वीट, गेहूँ का दाना, गेहूँ का प्लांट, वो आपको बड़े से ज़मीन पर एक साथ लगे हुए दिखेंगे, उसको हम लोग कहते हैं ये वीट क्रॉप है, मतलब ये वीट का क्रॉप हुआ हुआ है एक जगह पर। ठीक है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग ना यहाँ पे बहुत सारे क्रॉप आते हैं, देखते हैं आप लोग, हम लोग बहुत सारी चीज़ खाते हैं, बहुत सारे वेजिटेबल, बहुत सारे फ्रूट्स, बहुत सारे क्रॉप्स, पल्सेस, मतलब बहुत कुछ खाते हैं। इन सब का ना अलग अलग टाइम पीरियड होता है, कुछ रेनी में होते हैं, कुछ विंटर में होते हैं, कुछ समर में होते हैं। तो उनके अकॉर्डिंग ना हम लोग क्रॉप कब कब होते हैं हम लोग डिवाइड किए हुए हैं। लेकिन इनका नाम याद रखना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ना हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं खरीफ में और रबी में। तो आप लोग एग्जाम्पल के थ्रू याद करोगे ना तो आप लोग को ईजिली याद हो जाएगा। ठीक है, तो खा-, खरीफ जो होते हैं वो होते हैं रेनी सीजन में। अब रेनी सीजन में क्या क्या होता है, जिसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब पानी की ज़्यादा ज़रूरत किसको होती है, वो होती है हमारे राइस को। तो राइस इसलिए हमारा खरीफ में होता है। ठीक है, राइस हो गया, maize, soybean, groundnut and cotton. और ये हमारा रेनी सीजन कब तक चलता है, जून से लेकर सितंबर तक। फिर हमारा आता है रबी क्रॉप। रबी क्रॉप कब होता है, ये होता है विंटर सीजन में, अक्टूबर से लेकर मार्च तक में। वीट हो गया, ग्राम हो गया, पीस हो गया, और जो हमारे बच गए पल्सेस हो गए, वेजिटेबल हो गए, फ्रूट्स हो गए, वो सब कब होते हैं, वो सब होते हैं समर सीजन में। ठीक है, लेकिन जो क्रॉप प्रोडक्शन इतना इजी नहीं होता है कि हाँ बोल दिए इस समय होता है तो हो जाता है, उसके पीछे कितनी प्रोसेस होती है। जैसे आप लोग छोटे से बड़े में कितना प्रोसेस होता है, पहले आपको ए बी सी डी सीखना होता है, फिर वर्ड सीखते हो, फिर सेंटेंस सीखते हो, फिर आप लोग बुक रीड करना सीखते हो। तो प्रोसेस बाई प्रोसेस काम होता है। वैसे भी यहाँ पर क्रॉप के लिए प्रोसेस बाई प्रोसेस काम होता है।
आज उसी प्रोसेस हम लोग मतलब पढ़ेंगे, ठीक है? तो यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के नाम से आपके बुक में दिया हुआ है सात टॉपिक है। पहला प्रिपरेशन ऑफ़ सॉइल, दूसरा सोइंग। सोइंग मीन्स क्या हो गया? प्रिपरेशन ऑफ़ सॉइल मीन्स क्या हो गया आपका कि मिट्टी, अगर मिट्टी नहीं होगी तो आपके पास उगेंगे कहाँ से क्रॉप्स, ठीक है? दूसरा क्या हो गया? सोइंग। सोइंग मतलब क्या? बोना। तो क्या बोते हैं हम लोग किसी भी चीज़ के लिए? बीज बोते हैं। तीसरा है मैन्योर ऐड करना। मैन्योर, फर्टिलाइज़र, ये आप लोग बहुत कॉमन नहीं है, ये आप लोग सुने ही होंगे। फोर्थ है इरिगेशन, अगर पानी नहीं दोगे तो वो अच्छे से कैसे होंगे। फिफ्थ है हमारा प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीड्स, मतलब कीट कीटाणु इन सबसे हमारा क्रॉप को जो है प्रोटेक्ट करना, क्योंकि वो लोग भी तो आते हैं ख़राब कर देते हैं हमारे वीड्स को, हमारे क्रॉप्स को। तो वीड से हम लोग का प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। फिर सिक्स्थ क्या है? हार्वेस्टिंग। जो हमारे क्रॉप हो गए हैं उनकी कटाई करना, छटाई करना, उसको बोलते हैं हार्वेस्टिंग। सेवेंथ क्या है हमारा स्टोरेज। अब जो हम लोग के क्रॉप बन गए, अब उनको स्टोर करना, स्टोर करके मार्केट में सेल करना। तो ये सारा प्रोसेस है। इन सातों टॉपिक के बारे में हम लोग एकदम डिटेल पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक से, वो है प्रिपरेशन ऑफ सॉइल। सॉइल जो है किसी भी क्रॉप को ग्रो करने के लिए पहला स्टेप होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क होता है। सॉइल को जो है हमेशा टाइट नहीं होना चाहिए, सॉइल को हमेशा लूज़ होना चाहिए, ताकि सॉइल के अंदर आराम से हवा जो है जा सके, पानी जो है अंदर तक जा सके, क्योंकि किसी भी प्लांट का रूट्स जो होता है वो सॉइल के अंदर होता है। तो अगर हम लोग के सॉइल टाइट होगा और अंदर रूट अगर होगा तो वो तो मर जाएगा ना, क्योंकि इसके अंदर ना पानी गया ना हवा गया। तो सॉइल हमेशा लूज़ होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद सॉइल के लूज़ होने का एक और कारण है, अगर सॉइल जो लूज़ होंगे ना उनसे माइक्रोब्स और अर्थवॉर्म जैसे कीटाणु जो है उसमें ग्रो होंगे। वो लोग आप लोग पढ़े होंगे कि अर्थवॉर्म जो होते हैं वो फार्मर के बेस्ट फ्रेंड होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वो लोग जो है क्रॉप को कल्टीवेट करने में फार्मर की हेल्प करते हैं, इसीलिए सॉइल को जो है लूज़ होना चाहिए। उससे क्या होगा ना, माइक्रोब्स अर्थवॉर्म वो होंगे और वो लोग जो है ह्यूमस की तरह काम करेंगे, मैन्योर की तरह काम, ह्यूमस की तरह काम करेंगे किसी भी फूड के लिए, किसी भी क्रॉप के लिए, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं कि सॉइल जो है, सॉइल को, सॉइल में क्या क्या मैन्योर चाहिए, क्या क्या न्यूट्रिएंट्स चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि मर जाते हैं, सूख के गिर जाते हैं, वो सॉइल में ही दफन हो जाते हैं ना, तो सॉइल में ही रह जाते हैं। तो वो सॉइल में निकल रह जाते हैं ना, उससे न्यूट्रिएंट्स, उससे कुछ ना कुछ जो गुड चीज़ होती है वो सब सॉइल में मिल जाती है और फिर वो सब भी हेल्प करती है हमारे क्रॉप को अच्छे से कल्टीवेट होने के लिए, ठीक है।
तो इसीलिए हम लोग को हेल्प चाहिए होती है सॉइल का। सॉइल को लूज़ करने के लिए ना बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। उसमें पहला प्रोसेस है, उसको हम लोग नाम दिए हुए हैं, एक प्लॉइंग या फिर टिलिंग। तो ये बहुत कॉमन नेम है जो हमारे एग्ज़ाम में आ सकता है, प्लॉइंग और टिलिंग। जो कि प्लॉ प्लॉ नाम का एक क्या टूल्स होता है जिसके मदद से हम लोग जो है सॉइल को जो है लूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये प्लॉय किस चीज़ का बना होता है, या फिर ये वुड का होता है या फिर आयरन का होता है। मतलब जो पहले होते थे ना सब कुछ सारे प्रोसेस, अब ना मशीन्स आ गए हैं बड़े बड़े। पहले क्या होते थे ना, पहले मशीन्स वगैरह तो होते नहीं थे, तो पहले ये सब होते थे वुड से, लकड़ी से होते थे, और ये सब ना एनिमल के हेल्प से कंप्लीट किया जाते थे। लेकिन अब तो बहुत सारी मशीनें आ गई हैं, तो अब ऐसा कुछ ज़रूरत पड़ता नहीं है। ठीक है, अब आयरन से होता है, पहले ये वुड भी काम करते थे। प्लोइंग से पहले जो है थोड़ा सा पानी देना ज़रूरी होता है। ठीक है, पहले पानी देते हैं और फिर देखिए सॉइल का मतलब सॉइल के बड़े बड़े गट्ठे बन जाते थे, तो उन सबको तोड़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बोले ना टाइट सॉइल बिल्कुल भी नहीं चाहिए हमारे क्रॉप को कल्टीवेट होने के लिए, हम लोग को लूज सॉइल चाहिए। तो लूज सॉइल हम लोग पहले करते थे, पहले सॉइल के बड़े बड़े गट्ठे को ना तोड़ के छोटे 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 तीनी पार्टिकल्स में पहले ब्रेक करते थे, क्रम्स को तोड़ते छोटे छोटे हम लोग तोड़ते थे उसको, और तभी हमारे लिए वो बेनिफिशियल वाला काम करता था। ठीक है, उसके बाद फिर अब हम लोग आगे का काम शुरू करेंगे। पहले सॉइल का काम तो हो गया, सॉइल को अच्छे से वो कर लिए। अब सॉइल को हम लोग बहुत सारे टूल की हेल्प से पतला कर, वो एकदम पतला पतला कर लिए। अब हम लोग उसको देखेंगे प्लॉ प्लॉ का काम क्या है, प्लॉ है, हो है, सब काम क्या है, वो सब हम लोग चेक करेंगे अब आगे। तो यहाँ आप लोग फ़ोटोज़ में देख रहे होंगे, ये वाले फ़ोटो में कि यहाँ पर क्या होता है ना, ये वाले फ़ोटोज़ आप लोग चेक करिए। इस फ़ोटोज़ में क्या है, दो पीस बुल है यहाँ पर, बुल के यहाँ पर गर्दन पर रखा हुआ है ये वुड का, और फिर ये यहाँ पर क्या हो रहा है, सॉइल को जो है एकदम वो कर रहे हैं, तीन क्रम्स को तोड़ के तोड़ के छोटे छोटे पार्टिकल्स में निकाल रहे हैं ताकि वो सब सॉइल का एक लेयर बन पाए और उस लेयर में ये लोग अच्छे से बीज बो पाए और अच्छे से हमारा फ़ूड जो है कल्टीवेट हो पाए। तो ये प्लो है, ठीक है, ये हमारा प्लो है ट्रायंगल। देखिए यहाँ पे देखिए ये पूरा वुड का बना हुआ है और यहाँ पर ये थोड़ा सा आयरन है। अब हमारा नेक्स्ट वहाँ पे क्या है, ये है हो, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे, हो के बारे में पढ़ेंगे, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ये क्या है, पूरा का पूरा मशीनरी चीज़ है यहाँ पर, यहाँ पे ऊँट नहीं, यहाँ पूरा मशीनरी चीज़ है। तो दोनों से एक ही काम होता है, बस उस समय ऐसा कुछ था नहीं, इसीलिए उस समय ऊँट का काम होता था, एनिमल से यूज़ करते थे। लेकिन अब जो है नई मशीन्स आ गई है ना, सब कुछ नई टेक्नोलॉजी हो गई है, तो अब जो है फार्मर लोग, फार्मर सब जो है वो सब आयरन ये हु का काम कर देते हैं, हु का।
अब कल्टीवेटर, तो कल्टीवेटर क्या, जब क्रॉप हो जाता है, कल्टीवेटर यहाँ पे अब आजकल क्या होता है ना, ट्रैक्टर, ट्रैक्टर से भी ये सब काम होता है, ठीक है। इससे क्या होता है, लेबर, लेबर भी कम लगते हैं ये सब काम करने के लिए, और जो है टाइम भी कम लगता है, क्योंकि ये सब मशीनरी हो गई तो मशीनरी वैसे भी टाइम हम लोग कंज्यूम करता है, बहुत ज़्यादा टाइम हम लोग का बचाता है। तो यहाँ पे वही दिखा रहा है कि मशीनरी के आने से टाइम तो हम लोग का बच ही गया और साथ में कम लेबर लगने लगे। पहले जहाँ एक लेबर, दस लेबर लगते थे एक छोटे से ज़मीन के टुकड़े में, अब वहाँ पर एक ले, दो लेबर से काम हो जाता है। तो ये तो अच्छी चीज़ है ना, हम लोग अब आगे और काम कर सकते हैं इस चीज़ से, ठीक है। अब हमारा सेकेंड प्रोसेस है वो है सोइंग। सोइंग मीन्स क्या हो गया, बीज को बोना, ठीक है। अब हमारे बीज का सिलेक्शन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप जब बुक्स लेते हो तो आप सोचते हो ना कौन सी अच्छी बुक है जो बनाए तो अच्छे से नंबर आ जाए, तो आप सिलेक्शन करते हो, अपने बड़े भाई बहन से पूछते हो ना। वैसे ही जब यहाँ पे सीड्स लेते हैं फार्मर, तो वो लोग सीड्स का सिलेक्शन करते हैं, अच्छी क्वालिटी का सीड हो, हेल्दी सीड्स हो, उससे खाने से कोई बीमारी ना हो जाए, ये सब अच्छी क्वालिटी का वो लोग सीड सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो वो कैसे सेलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे आपको बता रहा है क्या करना है ना, वो एक बीकर में पानी लेना है आपको, उसमें सीड्स डालने हैं। जो सीड्स जो ऊपर फ्लोट कर रहे होंगे ना वो सब हल्के हो जाते हैं, वो सब ना उनके अंदर कोई अगर कुछ कीटाणु वगैरह होते हैं तो वो हल्का कर देता है उसको, ठीक है। तो हल्का होने के कारण वो ऊपर तैरने लगेंगे, लेकिन जो अच्छे सीड होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे। तो इससे आप सीड का सिलेक्शन कर लिए, ठीक है। तो ऐसे कुछ टेक्निक होते हैं जिनसे वो फार्मर जो है सीड्स को सेलेक्ट करते हैं, कौन से अच्छी क्वालिटी का है, कौन सी अच्छी क्वालिटी का नहीं है। अब आती है बात सीड को बोना, तो उसमें फिर से ट्रेडिशनल मेथड आ गया, ठीक है। उसमें फिर से ट्रेडिशनल मेथड आ गया, हमारे बुल आगे लगे हुए हैं, उनके हेल्प से जो है सीड को बोएंगे। लेकिन अब कुछ मशीनरी देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ गया सीड ड्रिल। सीड ड्रिल क्या करता है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। ये ना यहाँ पर ना सीड को जो बोते हैं ना सेम सेम लेवल में बोते हैं। जैसे कि आपको मैं समझाती हूँ एक मिनट। जैसे ये हमारा सॉइल का हॉरिजन जानते हो, ये हॉरिजन जान रहे हो, सीड ड्रिल आया, वो क्या है ना, यहाँ पे सीड बोया, यहाँ पे सीड बोया, यहाँ पे सीड बोया, ऐसे क्या हो रहा है, तीनों एक ही लैब पे बो रहा है, ठीक है। तीनों में कुछ वो डिफरेंस नहीं आ रहा है, एकदम सेम टू सेम डेप्थ में बो रहा है। इन लोग को इक्वल अमाउंट में पानी जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा तो नहीं होगा इसमें जाएगा इसमें नहीं जाएगा, दोनों में इक्वल अमाउंट ऑफ पानी भी जाएगा और सबको दोनों में इक्वल इक्वल होगा। तो ये सीड ड्रिल बहुत बेनिफिशियल है, लेकिन ऐसा जब होता, ऐसा होता नहीं है इसमें ट्रेडिशनल मेथड में, इसमें कहीं भी बोआ जा रहा है। लेकिन सीड ड्रिल में, सीड ड्रिल से क्या होगा, आपका एक लेयर में सारा सीड बोएगा और इक्वल डिस्टेंस पे बोएगा, ठीक है। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है कि वो करेंगे। और बहुत जगह ऐसा भी होता है कि ना, जैसे कि वीट का राई, वीट हो, ये वीट बोलते हैं, पैडी हो गया, राइस, ये पहले छोटी जगह होता है, फिर छोटी जगह ये अच्छे से ग्रो कर, थोड़ा थोड़ा सा ही जब ये थोड़ा छोटी जगह पर अच्छे से ग्रो कर जाता है ना, तो फिर इनको वहाँ से उखाड़ कर बड़ी जगह में बो दिया जाता है। उससे क्या होता है, ये अच्छे से होते हैं।
ठीक है? तो यहाँ पे ये बता रहा है। और जो है जब हम लोग इससे बोएँगे, सीड ड्रिल से बोएँगे ना, तो उन सबको equal amount of sunlight, nutrients, water और सबको इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे भी रहेंगे। तो हमारे सीड ड्रिल का बहुत बेनिफिट है। आपको आ सकता है कंपेरिजन करो ट्रेडिशनल मेथड को मशीनरी मेथड से। तो अगर आप चाहते हो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की मैं सीरीज़ बना के रख दूँ या डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करना, उससे मैं आपकी जितनी हेल्प हो सके उतनी मैं आपको हेल्प कर दूँगी, ठीक है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, एडिंग मैन्योर्स एंड फर्टिलाइज़र। अब जैसे आप तो अब बुक लेके आगे सिलेक्शन कर लिए, बुक का कौन सी बुक अच्छी है कौन सी बुक अच्छी नहीं है, ठीक है। अब उसमें बुक को पढ़ाने के लिए अच्छी सी टीचर चाहिए आपको, है ना। तो उसके लिए अच्छे से आप भी अच्छे से मैथ करो, टीचर भी अच्छे से मैथ करेगी। अगर टीचर आपको पढ़ा रही है अच्छे से, आप घर पे आके रिवाइज़ करोगे, नोट्स बनाओगे, तो आपके लिए बेनिफिट होगा। तो वैसे ही यहाँ पे सॉइल के लिए क्या है, मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र। इसमें डिफरेंस क्या यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए मैन्योर और फर्टिलाइज़र के डिफरेंस दिया हुआ है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। मैन्योर हमारा ऑर्गेनिक होता है, फर्टिलाइज़र हमारा इनऑर्गेनिक मतलब क्या केमिकली होता है, ठीक है। ये फर्ट ये जो फर्टिलाइज़र होते हैं ये फैक्ट्रीज़ में तैयार किया जाता है, लेकिन ये जो मैन्योर होते हैं ये फील्ड में तैयार होते हैं। काउ डंग, कैटल डंग और प्लांट जो बचे कुछ प्लांट होते हैं उन सबको मिलाकर मैन्योर तैयार किया जाता है, ठीक है। मैन्योर में बहुत सारा ह्यूमस होता है, लेकिन फर्टिलाइज़र में कोई ह्यूमस नहीं होता है। मैन्योर जो है, मैन्योर में माना कि थोड़ा उसमें रिच जो होता है प्लांट, उसमें कम केमिकल्स केमिकल्स होते ही नहीं है। लेकिन आजकल क्या है, केमिकल्स होने के कारण जो है जल्दी हो जाते हैं फूड क्रॉप्स, सब कुछ जल्दी जल्दी चाहते हैं, इसलिए वो लोग फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं बहुत सारे लोग। वहाँ पे तीन मेजर केमिकल यूज़ होते हैं, वो होते हैं एन पी के, ठीक है। एन पी के हमारे फर्टिलाइज़र हो गए, nitrogen, phosphorus and potassium. Potassium हमारा, उसका पोटाशियम का सिंबल हमारा के है, इसलिए एन पी के। ये इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, ये बहुत अच्छा चीज़ है, ठीक है। फर्टिलाइज़र का एन पी के, ये हमारा तीन मोस्टली कॉमन जो फर्टिलाइज़र है जो हमारा यूज़ करते हैं फार्मर सब, ठीक है। अब क्या होता है ना, कंटिन्यूस एक ही क्रॉप पर अगर आप लोग बार बार एक ही क्रॉप उगाओगे तो वो क्या होता है ना, सॉइल जो है सारे न्यूट्रिएंट्स को खा जाती हैं। इसीलिए या तो आप ऐसे कर सकते हो रोटेशन मेथड, यहाँ पे दिया हुआ है आपको रोटेशन मेथड। उससे क्या होगा ना आपको, जैसे आप अभी उगाओगे वीट, फिर कुछ टाइम बाद आप उगाओगे कुछ और, तो उससे क्या होगा, न्यूट्रिएंट्स आपका बैलेंस रहेगा। पहले ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स वाला, फिर कम न्यूट्रिएंट्स खाने वाला क्रॉप उगाओगे, तो ऐसे आपके न्यूट्रिएंट्स बैलेंस हो जाएंगे, ठीक है। आपके जो सॉइल है वो रिप्लेनिश होते रहेंगे, अपने अपने इनसफिशिएंट मैन्योर को जो है वो कवर करते रहेंगे, ठीक है।
तो इसीलिए हम लोग को ये चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हम लोग को कुछ समय के लिए क्रॉप को खाली छोड़ देना चाहिए। उससे क्या होता है, वो जो उनके न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो गए हैं, वो वापस से न्यूट्रिएंट्स को गेन कर सकते हैं, ठीक है? जैसे आपको बताया था ना पहले, जैसे प्लांट सब जो मर गए, वो सब उसमें समा जाते हैं सॉइल में तो उनसे जो न्यूट्रिएंट्स होता है वापस सॉइल लेकर वो अपने आप फुलफिल हो जाता है। इसलिए हम लोग कुछ समय तक के लिए हम लोग को सॉइल को या तो आप उस फ़ील्ड को लीव कर दो, छोड़ दो थोड़ा कुछ दिन के लिए, नहीं तो आप पहले लगाए हो ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स वाला क्रॉप लगाए हो तो फिर बाद में आप कम न्यूट्रिएंट्स वाला क्रॉप लगाओ ताकि वो बैलेंस रहे, ठीक है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जो हमारे फार्मर्स जो है फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे आपको देखिए, आप बताया गया आपको फर्टिलाइज़र के बारे में। फर्टिलाइज़र हमारे एग्जाम्पल क्या क्या है? Urea, ammonia, sulphate, super sulphate, potash, N P K. फिर से हमारा क्या एन पी के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको लोग उसको पक्का याद कर लीजिएगा अच्छे से, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाशियम। यहाँ पे आ गया ना क्रॉप रोटेशन, ये देखिए ये हमारा आ गया क्रॉप रोटेशन के बारे में, जो मैंने आपको बताया पहले कि क्रॉप को कुछ दिन के लिए छोड़ देना चाहिए उस फील्ड को, वही बताया गया यहाँ पर, और वही सब करना है आपको। और यहाँ बताया गया है कि आप लोग पढ़े होंगे पिछले क्लास में एक राइजोबियम बैक्टीरिया के बारे में। ये क्या करता है ना, इसके जो रूट्स में ना ये नाइट्रोजन फिक्सेशन वाला एक वो रहता है, वो नाइट्रोजन फिक्स फिक्स कर लेता है, ठीक है। आप लोग ये पहले क्लास में पढ़ चुके हैं, ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर है नहीं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर मैन्योर, आपको पता ही है मैन्योर हमारे एनिमल वेस्ट एनिमल वेस्ट और हमारे जो वेजिटेबल पील्स होते हैं उन सबसे ये ऑर्गेनिक मैन्योर बनता है, ठीक है। हम लोग ये बता चुके हैं आपको फर्टिलाइज़र और मैन्योर के बारे में डिफरेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग प्लीज़ इसको रिमेंबर कर लीजिएगा। और एडवांटेज क्या है मैन्योर का, ये वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो सॉइल की होती है उसको इंक्रीज़ करता है, ठीक है, इन्हांस करता है, सॉइल को पोरस बनाता है। इसके कारण से गैस जो है बाहर से अंदर और अंदर से बाहर ईजिली एक्सचेंज कर सकती है। और एडवा मैन्योर हमारे माइक्रोब्स को भी जो है ग्रोथ करने में हेल्प करता है। जो फ्रेंडली मैन्योर फ्रेंडली माइक्रोब्स होते हैं, जो हमारे क्रॉप्स के लिए बेनिफिशियल होते हैं, उन सबको ये ग्रोथ के लिए इन्हांस करता है, बाकी और माइक्रोब्स के लिए नहीं। ये सॉइल को टेक्सचर को भी इम्प्रूव करते हैं। तो ये हमारा तीन कंप्लीट हो गया, सॉइल की प्रिपरेशन, सोइंग ऑफ सीड और तीसरा हमारा adding of manure and fertilizer. अब आती है इरिगेशन। इरिगेशन मीन्स पानी की बारी। सबको पानी चाहिए होता है जीने के लिए, वैसे भी हमारे प्लांट्स को भी पानी चाहिए होता है, ठीक है। पानी के साथ साथ उन्हें फर्टिलाइज़र भी चाहिए होता है, वो सब पानी के साथ ये लोग जो है मिनरल्स फर्टिलाइज़र वो सब एब्जॉर्ब कर लेते हैं। प्लांट को लगभग नाइन्टी परसेंट वाटर चाहिए होता है वो।
ठीक है वाटर वाटर जो है प्लांट को क्रॉप को बचाते हैं। किस किस चीज़ से? फ्रॉड फ्रॉस्ट से और हॉट एयर करंट से बचाते हैं, ठीक है? और सॉइल में मॉइस्चर हम लोग को मेंटेन करने के लिए भी पानी देना ज़रूरी होता है रेगुलर बेसिस पे। The supply of water to crop at regular interval ऐसा नहीं कि आप पानी एक महीना तब दो दिन दो, फिर तीन दिन मत दो, ऐसा नहीं। कुछ उसका रेगुलर इंटरवल होता है, आप उसमें दोगे ना तो आपका क्रॉप अच्छे से ग्रोथ करेगा और उसकी हेल्प होगी, ठीक है? और हाँ ये चीज़ ध्यान, अगर आपके घर में कोई प्लांट्स वगैरह है तो आप लोग उसको अगर पानी देते होगे ना तो उसको मॉर्निंग में देते हैं पानी और फिर शाम में देते हैं पानी। दोपहर में जब धूप होती है उसमें पानी नहीं देते हैं। उस समय अगर पानी देंगे ना तो हमारे जो प्लांट्स होते हैं वो सब सड़ जाएँगे, सड़ के ख़राब हो जाएँगे, ठीक है? इसलिए हम लोग उसको मॉर्निंग टाइम देते हैं और इवनिंग टाइम देते हैं, ठीक है? इसका को ध्यान रखिएगा। अब पानी के सोर्स क्या क्या हैं? इरिगेशन के सोर्स क्या क्या हैं? तो कुआँ, tubewells, pond, lake, river, dam, canal, ये सब होते हैं। ट्रेडिशनल मेथड आ गया हमारा मोट और चेन पे, चेन पंप, ठीक है? ये फिगर आप लोग देख रहे होंगे, कुआँ से पानी निकाल रहा है और उसको जो है ऐसे ही डाल रहे हैं। इससे कहीं गया पानी, कहीं नहीं गया पानी, उतने अच्छे से इसका हो नहीं पाता है। फिर देखिए यहाँ पर है chain pump, chain pump, chain से, चेन की हेल्प से पानी अंदर से निकाल रहे हैं और फिर वो लोग पानी देखिए बहा रहे हैं। ये भी नहीं लगता उतना बेनिफिशियल होगा। अब यहाँ पर एक और है ढेकली, सबका अलग अलग नाम है, सब काम तो इरिगेशन का ही कर रहे हैं, सबका अलग अलग नाम दिया हुआ है, लेकिन सब में इतना उतना अच्छा है नहीं ये सब सिस्टम जितना ट्रेडिशनल मेथड उतना, क्योंकि मशीनरी तो है नहीं, ये सब ट्रेडिशनल है तो ये उतनी बेनिफिशियल है नहीं। फिर एक और है राहत, ये सब फिगर देख के समझ सकते हैं आप लोग, ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए। मॉडर्न मेथड स्प्रिंकल सिस्टम से पहला आता है, ये बहुत अच्छा चीज़ है। इसमें क्या है ना, जैसे आपके जहाँ पे क्रॉप्स लगे हुए हैं, ठीक है, इसके बीच में ना स्प्रिंकल सिस्टम, तो यहाँ से पानी का फव्वारा गिरता है, फव्वारा देखिए स्प्रिंकल देखिए फाउंटेन टाइप्स, ऐसे जगह जगह पर आपके ऐसे ऐसे लगे हुए हैं। ऐसे क्या होगा, इससे क्या होगा आपके, इससे क्या होगा आपके पानी जो है सब जगह पहुँच जाएँगे, पानी का उतना वेस्टेज भी नहीं होगा और सबको मिल जाएँगे, स्प्रिंकल सिस्टम से सब जगह पानी मिल जाएँगे सारे क्रॉप्स को, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा चीज़ है, ये बेनिफिशियल है क्रॉप्स के लिए। फिर आता है हमारा ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम में क्या है, इसमें पानी जो है ना वाटर के रूट्स तक जाता है। इस ये पानी का पानी प्रोवाइड करने का फ्रूट्स गार्डन में ये सबसे बेस्ट तरीका है। इससे पानी बहुत कम वेस्ट होता है और वेस्ट नहीं भी होता है।
जहाँ पर पानी की अवेलेबिलिटी कम है, जहाँ पानी की कमी है, ये वहाँ के लिए ये सिस्टम जो है ड्रिप सिस्टम, ये बहुत अच्छा सिस्टम, मतलब लोगों को बून है वहाँ सब चीज़ के लिए ड्रिप सिस्टम, ठीक है। नाम याद कर लो, ये फिगर आप लोग देख समझ सकते हो। ये मोटर देखिए लगा हुआ है यहाँ पर, देखिए यहाँ मोटर लगा हुआ है, इस कारण से ईजिली मशीनरी वाला काम ईजिली हो जाता है। अब आती है बात प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स। जो कीट कीटाणु कीड़े मकोड़े वो सब आते हैं हम लोग के वीड्स को ख़राब करने के लिए आते हैं, उन सबसे कैसे बचाएं हम लोग हमारे क्रॉप्स को, ठीक है। अनडिज़ायरेबल प्लांट्स हो जाते हैं, कभी देखे हो, मतलब वहाँ पे कोई कुछ उगाता नहीं है बट हो जाते हैं, जैसे अलगी वगैरह है, अनडिज़ायरेबल प्लांट है ना, वो लोग तो हो जाते हैं वहाँ पर, तो उन सबको हटाना, उसको कहते हैं हम लोग weeding. The removal of weeds is called weeding, ठीक है। ये जो है हमारे प्लांट को ख़राब कर दे उससे पहले बहुत ज़रूरी होता है ये सब काम करना हम लोग के लिए। फार्मर तो बहुत ध्यान रखते हैं अपने प्लांट्स का, ठीक है, उनका ग्रोथ ना बढ़ जाए ज़्यादा, वीड्स का ख़राब ना कर दे हमारे वीड्स को, तो इनको देखते रहते हैं। जो ये लोग टिलिंग करते हैं, प्लॉइंग करते हैं, टिलिंग करते हैं सोइंग से पहले, वो भी बहुत हेल्प करता है इन लोगों को, जो अंदर दबे हुए कीड़े मकोड़े हैं उन सबको बाहर फेंक देता है निकाल कर, ठीक है, या फिर अंदर में ही मार देता है, तो ये भी अच्छा चीज़ है वहाँ पर। और फिर जो वीड्स के लिए कंट्रोल केमिकल यूज़ करते हैं वो है वीडीसाइड्स, इंसेक्टिसाइड, पेडिसाइड्स। ये सब अनडाउटली हमारे क्रॉप्स को कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा हार्मफुल कर रहे हैं, बट क्या करें, ये ज़रूरी हो जाता है हम लोग को ये सब स्प्रे करते हैं। फार्मर्स जो अपने क्रॉप पर ये सब स्प्रे करते हैं ताकि हमारा क्रॉप जो है डैमेज होने से बच सके। ये थोड़ा थोड़ा कहीं ख़राब करता है, लेकिन हमारे बहुत ध्यान से करते हैं ताकि ज़्यादा ख़राब ना हो, ज़्यादा इसमें केमिकल ना मिल जाए क्रॉप्स में, इसका ध्यान रखते हुए फार्मर जो है ये सब काम करते हैं। अब आते हैं हमारे लास्ट हार्वेस्टिंग की बारी। हार्वेस्टिंग और अभी स्टोरेज बाकी है, सब कंप्लीट करके जाएंगे। हार्वेस्टिंग की बारी आती है, इसमें क्या है, कटिंग ऑफ क्रॉप। जब हमारे जैसे अब आप लोग को अच्छे से पढ़ लिए हो, ठीक है, अब इसका टेस्ट तो ज़रूरी है ना कि आप लोग क्या पढ़े हो क्या नहीं पढ़े हो, उसका टेस्ट ज़रूरी होता है, तो वही है। अब पढ़ लिए हो, अब टेस्ट कर लेते हैं, टेस्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट क्लास में आपको प्रमोट कर देते हैं। तो हार्वेस्टिंग का काम हो गया। जब हमारे क्रॉप्स जो है मैच्योर हो जाते हैं, उन सबको कटिंग करके हम लोग बोलते हैं हार्वेस्टिंग करना, ठीक है। लगभग एक क्रॉप को जो है थ्री टू फोर मंथ लगते हैं मैच्योर होने में। इस सब बीच में हम लोग सब काम करते हैं। थ्री टू फोर मंथ बाद जो है सिकल की हेल्प से मैन्युअली या फिर मशीनरी दोनों तरीके से हम लोग जो है क्रॉप्स को अपने कट करके उसको हम लोग स्टोर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फिर से ट्रेडिशनल मेथड आ गया हमारा सिकल, जो मैनुअली लोग जो है अपने हाथों से क्रॉप को काटते थे और स्टोर करते थे, ठीक है। और फिर जो है फिर यहाँ पर आया और जो है इसमें जैसे सिर्फ क्रॉप्स तो नहीं कट रहे होंगे, भले इसमें कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा भी कट रहा होगा, तो उसको हम लोग अलग करते थे, उसको बोलते हैं थ्रेशिंग, ठीक है, थ्रेशर। जब फार्मर्स क्रॉप को कट करते हैं ना तो साथ में क्या होता है, ग्रेन्स के साथ साथ कुछ सीड भी कट हो जाते हैं साथ साथ, जो सीड नहीं हो पाए अच्छे से ग्रोथ वो सीड भी आ जाते हैं साथ साथ, और भी कुछ चीज़ आते हैं, तो उन सबको रिमूव करने के लिए यहाँ पे एक यूज़ होता है थ्रेशनिंग का। ये क्या करते हैं, ग्रेन्स को शॉप शैफ से अलग कर देते हैं, ठीक है। ये मशीन आती है यहाँ पे, इसका मशीन का नाम है कंबाइन। ये कट भी कर लेते हैं क्रॉप्स को और ये लोग अलग भी कर लेते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस हो गया हमारे हार्वेस्टिंग का। हार्वेस्टिंग जो है पहले के ज़माने में जो पहले स्मॉल होते थे, छोटी जगह पे सब करते थे कल्टीवेशन, उसको लोग करते थे विनोइंग से भी हम लोग जो है उसको कल्टीवेट करते थे, हार्वेस्ट करते थे। और हम लोग जो ग्रेन को शैफ से अलग करते थे, विनोइंग प्रोसेस से भी करते थे। हम लोग क्लास सिक्स में पढ़ चुके हैं। जब क्रॉप हार्वेस्ट होते हैं ना, मतलब सोचो तीन चार महीने तक आप उस क्रॉप के पीछे लगे हुए हैं, उसको बड़ा किए, उसमें धा वो मैन्योर दिए, फर्टिलाइज़र पानी दिए, सब कुछ दिए, उसका ध्यान रखे, कीड़ों से बचाए, मकोड़ों से बचाए, तो उन सबका जब बारी आता है कल्टीवेट होने का, जब बारी आता है उसको हार्वेस्ट करने का, तो वहाँ पे ना अलग अलग जगह अलग अलग नाम का एक फेस्टिवल बनता है, उसको लोग बोलते हैं पोंगल, बैसाखी, होली, दिवाली, नबान्या और बिहू, ठीक है। ये सब स्पेशल फेस्टिवल मनाते हैं हर अलग अलग जगह पर। जैसे कि पोंगल जो होते हैं वो तमिलनाडु टाइप तरफ मनाए जाते हैं, बैसाखी पंजाब की तरफ, ऐसे ही ये बहुत सारी जगह पर अलग अलग नाम से ये सब फेस्टिवल मनाया जाता है। सबका मीनिंग एक ही होता है कि वहाँ पे धान कट रहा होता है, वहाँ पे हार्वेस्टिंग हो रही होती है, ठीक है। बस वो लोग का तरीका है इस चीज़ को सेलिब्रेट करने का, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। फिर आता है हमारा लास्ट, सबसे लास्ट चीज़ वो हमारा था स्टोरेज। अब हम लोग इतनी सारी जो बना ली, इतने सारे कल्टीवेट क्रॉप को कर लिए हैं, तो हम कहीं स्टोर करेंगे इसको। स्टोर पहले पता कैसे करेंगे, पहले सारे चीज़ को अच्छे से सुखाएंगे धूप में, ताकि कोई, ताकि सबको सब अच्छे से सूख जाए, इसमें कोई कीड़ा मकोड़ा ना लगे। फिर हम लोग इन सबको जो है स्टोर करेंगे एक ऐसी जगह जहाँ पर हम लोग इसको चूहों से, बैक्टीरिया से, पेस्टिसाइड, पेस्ट से, फंगस से, इन सबको बचा सकें। तो उसके लिए बड़ा बड़ा यहाँ पर देखो फिगर आप लोग देख रहे होंगे, सिलोज, बड़े बड़े ग्रेन्स को, ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए यहाँ बड़े बड़े सिलोज हैं, ताकि इसमें अच्छे से ये सब स्टोर हो सकते हैं, ठीक है। और फिर जो ये सब ग्रेन्स जो हैं आप लोग देखे होंगे बोरे, ठीक है, गनी बैग्स, ये सब भी स्टोर करने के लिए बनाते हैं। सबको अच्छे से स्टोर करके पैक किया जाता है। ये सबका अलग अलग काम हो, सबका अलग अलग काम होता है, ठीक है।
और ना जहाँ पे ये सब स्टोर हो रहे होते हैं ना, वहाँ पर ना सूखे नीम के पत्ते भी रख दिए जाते हैं ताकि ना उसके स्मेल से कीड़े, मकोड़े माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये सब ना आए वहाँ पर, ठीक है? तो नीम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यहाँ पर हमारे क्रॉप्स को सेव करने के लिए, स्टोर करने पे, जहाँ पर हम लोग स्टोर करें वहाँ पर हम लोग नीम के पत्ते रख सकते हैं, ठीक है? अब तो ये सब बात हो गई हमारे फूड की। फूड में इतने सारे प्रोसेस होते हैं। अगर आपको इसमें से कोई भी टॉपिक में कोई भी डाउट हो तो आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं एक्सप्लेन करने का पूरा कोशिश करूँगी नेक्स्ट वीडियो में। और आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ चाहिए होगी ना, तो उसके लिए भी आप कमेंट करिएगा, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ भी लेकर आऊँगी, ठीक है। अब यहाँ पर एक टॉपिक है एनिमल हस्बेंड्री। ये क्या है? Animal reared at home और in farms have to be provided with some proper food. Animals को, जैसे हम लोग तो बात की अब ह्यूमंस की, है ना, ह्यूमंस को कैसे कैसे खाना चाहिए होता है। एनिमल का भी ध्यान रखने के लिए, एनिमल को अच्छा खाना देने के लिए, प्रॉपर शेल्टर, प्रॉपर केयर, ये सब के लिए वहाँ पे एक जगह होती है एनिमल हस्बेंड्री, जहाँ पे ये सारे काम होते हैं बड़े स्केल में, उसको हम लोग बोलते हैं एनिमल हस्बेंड्री। यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स दिए हुए हैं जिनके बारे में आपको हम पूरे वीडियो बता चुके हैं। अगर कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट बताइएगा, मैं पूरी करूँगी कोशिश कि आप लोग के डाउट को सारे क्लियर कर सकूँ। और ये एन सी आर टी के ये क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आप चाहते हो उसके मैं वीडियोस लाऊँ तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसके लिए भी वीडियोस ले आऊँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.